Brought to you by Sensodent K.
अभी लेके आए सेंसोडेंट के। टूथ का करंट गॉन तो लाइफ का करंट ऑन।
Netanagri में अब चर्चा होगी Odisha के बारे में, जहां पर लोकसभा और विधानसभा दोनों के चुनाव हैं। इन चुनाव पर हमारे साथ चर्चा करने के लिए जुड़ रहे हैं भुवनेश्वर से वरिष्ठ पत्रकार संदीप साहू जी। संदीप जी, मेरा पहला सवाल बहुत ही जेनरिक सवाल, की कॉन्स्टिट्यूएंसीज कौन सी हैं जहां पर दिलचस्प मुकाबला देखने को मिल रहा है? और जब हम की कॉन्स्टिट्यूएंसी कहते हैं तब न्यूमेरिकल वैल्यू के हिसाब से नहीं, क्योंकि वो तो सबकी एक ही है। कौन से इंपॉर्टेंट लीडर हैं BJP के और BJD के जो आमने सामने हैं? जैसे हमारी नज़र पुरी की तरफ जाती है या संबलपुर की तरफ जाती है या जुएल ओरम और वर्सेस दिलीप तिर्की वाली सीट की तरफ जाती है, जरा इन सीटों पे कौन प्रत्याशी हैं, क्या फैक्टर्स हैं, इनके बारे में विस्तार से बता दीजिए सर।
देखिए, सबसे दिलचस्प मुकाबला मेरी नजर से संबलपुर में होने वाला है, क्योंकि वहां केंद्र मंत्री और Odisha BJP के जो फेस माने जाते हैं Dharmendra Pradhan, सबसे चोटी के नेता यहाँ के, वो खड़े हो रहे हैं और 2009 के बाद वो पहली बार प्रत्यक्ष चुनाव में उतरे हैं। 2009 के बाद से वो दो बार राज्यसभा में गए और केंद्र में मंत्री बने, लेकिन ये पहला मौका होगा 2009 के बाद जब वो प्रत्यक्ष चुनावी मैदान में उतरेंगे और वो भी लोकसभा। वैसे वो लोकसभा सदस्य रह चुके हैं, 2009 में उन्होंने देवगढ़ से जीत हासिल की थी और उनके खिलाफ जो खड़े हैं प्रणब प्रकाश दास, वो BJD के हायरार्की में वो दूसरे नंबर पर माने जाते हैं, पार्टी के संगठन संपादक हैं और एक तरह से उनको माना जाता है कि क्राइसिस मैनेजर या ट्रबल शूटर उनको माना जाता है। जब भी पार्टी में कोई खलबली में कोई आ, समस्या होती है तो उन्हें ही भेजा जाता है सारे समस्या का समाधान करने के लिए। और दिलचस्प बात यह भी है कि दोनों Dharmendra Pradhan और प्रणब प्रकाश दास दोनों ही संबलपुर के नहीं हैं। प्रणब प्रकाश दास का घर जाजपुर जिले में है, जो तटीय उड़ीसा में है, और वहां वो विधानसभा के चुनाव तीन तीन बार जीत चुके हैं, जबकि जैसा मैंने बताया थोड़ी देर पहले Dharmendra Pradhan वो देवगढ़ के हैं। देवगढ़ वैसे पड़ोस का कॉन्स्टिट्यूएंसी है संबलपुर का, लेकिन दोनों बाहर के हैं। इस दृष्टि से मुझे लगता है दोनों पार्टियां काफी अपना पूरा जोर लगाएंगी संबलपुर पे और सबसे अधिक रोचक मुकाबला जो है संबलपुर में ही देखा जाएगा। इसके बाद मेरी नजर में कटक में एक और दिलचस्प मुकाबला होने वाला है, क्योंकि वहां से जो लगातार छह बार सांसद रह चुके हैं bhartruhari mahtab, BJD से, उन्होंने इस बार BJD छोड़कर BJP में ज्वाइन किया और BJP के प्रत्याशी बने हैं कटक से, लोकसभा चुनाव क्षेत्र से। और उनके सामने जो खड़े हैं BJD के कैंडिडेट, वो बिल्कुल राजनीति राजनीति में पूरी तरह से नए हैं। कॉरपोरेट जगत में पूरी जिंदगी उनकी कटी है। आदित्य बिरला ग्रुप के एचआर हेड थे संतृप्त मिश्र, और राजनीति में नए ये नए हैं और BJD में भी नए हैं। तो इस इस तरह वैसे BJD का गढ़ माना जाता है कटक, और कई लगभग सभी विधानसभा सीटों पर भी कटक लोकसभा चुनाव क्षेत्र के अंदर जो आते हैं उनमें BJD के ही एमएलए बने हुए हैं। उनका संगठन काफी वहां तगड़ा है। तो इस दिशा से इस बार मुकाबला बहुत रोचक इसलिए होने जा रहा है। एक तरफ तो जो छह बार बने थे एमपी BJD से, वो इस बार BJP के प्रत्याशी हैं और उनके सामने BJD के जो प्रत्याशी हैं वो पूरी तरह से नए हैं, लेकिन कटक के रहने वाले हैं। तो वहां इसके अलावा मैं, मैं जिक्र करना चाहूंगा kendrapara में, जहां BJP के वाइस प्रेसिडेंट जय पंडा दूसरी बार चुनाव लड़ रहे हैं BJP प्रत्याशी के रूप से, और वहां उनके सामने जो खड़ा है वो कांग्रेस के विधायक रह चुके हैं, कांग्रेस के जिला अध्यक्ष रह चुके हैं और हाल ही में शायद पंद्रह दिन पहले उन्होंने कांग्रेस छोड़कर BJD में ज्वाइन किया और तुरंत उनको प्रत्याशी बना दिया गया लोकसभा के लिए। और वैसे उनके पिता जो थे नलिन कांत महांती, जो कभी naveen patnaik के सरकार में मंत्री हुआ करते थे, लेकिन बाद में अनबन हो गई दोनों में और उन्होंने पार्टी छोड़कर कांग्रेस में ज्वाइन किया था। तो एक तरह से कहे बाप ने जिस पार्टी को छोड़कर वो गए थे, बेटा उसी पार्टी में अब वापस आ गया है। तो वहां रोचक देख, और पुरी का तो पुरी और भुवनेश्वर दोनों में मुझे लगता है बहुत अच्छी फाइट होगी। पुरी में पिछली बार की तरह इस बार भी Sambit Patra खड़े हैं BJP प्रत्याशी के रूप से, और उनके सामने जो खड़े हैं अरूप पटनायक, वो पिछली बार BJD के भुवनेश्वर प्रत्याशी थे। इस बार उनको भुवनेश्वर के बजाय पुरी में खड़ा किया गया है, जबकि भुवनेश्वर में एक संपूर्ण नए प्रत्याशी को उतारा है मैदान में BJD ने। वो पायलट हुआ करते थे कुछ दिन पहले तक इंडियन एयरलाइंस में, और उन्होंने अपनी नौकरी से इस्तीफा दिया और BJD में ज्वाइन किया, और जिस दिन उन्होंने ज्वाइन किया उसके दो घंटे बाद ही उनको प्रत्याशी घोषित कर दिया भुवनेश्वर लोकसभा क्षेत्र से।
BJP और BJD की दोस्ती के पैरोकार कौन थे और इसके खिलाफ कौन था?
एक एक बहुत ही चुनिंदा लोग ही कोशिश कर रहे थे कि चुनाव से पहले दोनों पार्टियों में गठबंधन हो जाए, लेकिन ज्यादातर दोनों पार्टियों में इसको लेकर के कड़ा विरोध था और ग्राउंड लेवल पे जो लीडर्स हैं या वर्कर्स हैं उनका तो एकदम इसके खिलाफ थे इसके। लेकिन चोटी के कुछ नेता दोनों पार्टियों के, जैसे आपने पांडियन जी का जिक्र किया बीजेडी की तरफ से, और बीजेपी की तरफ से उनके जो चोटी के राष्ट्रीय नेता हैं मोदी जी और अमित शाह जी, और एक नाम और भी लूंगा मैं, अश्विनी वैष्णव जी जो रेलवे मंत्री हैं और यहाँ से राज्यसभा के लिए चुने गए हैं बीजेडी के समर्थन के साथ। तो ये तीनों चाह रहे थे कि बीजेडी के साथ गठबंधन हो जाए ताकि एक तरफ से स्वीप करें, तो लोकसभा चुनाव ही नहीं विधानसभा भी उनके हाथों में रहे और ऑपोजिशन नाम का कोई चीज ही नहीं रहे। लेकिन बात अटक गई इस बात पे कि BJD-BJP को असेंबली चुनाव के लिए 35 से 40 सीटें ही देने के लिए तैयार थी, उससे ज्यादा नहीं। और उन्होंने पूरा एकदम जिद पकड़ ली कि हम कम से कम 105 या 110 सीटें हम लड़ेंगे एक में से, जो बीजेपी को मंजूर नहीं था। इसके बावजूद बातचीत चलती रही, लेकिन बीजेपी का जो राज्य नेतृत्व है, मनमोहन सामल जी यहाँ के प्रेसिडेंट हैं बीजेपी के, वो और जुएल ओराम जैसे वरिष्ठ नेता, उन्होंने पूरा पार्टी लीडरशिप को समझाया कि इस बार हमारे चांसेस बहुत अच्छे हैं और गठबंधन से हमको फायदा कुछ होने वाला नहीं है, घाटा ही होने वाला है। पार्टी के पार्टी की जो पिछले कुछ सालों में उनके जनाधार में जो बढ़ोतरी हुई है, वो अचानक गठबंधन बन जाने पर वो उस पर रोक लग जाएगा और अपने दम पे लड़ने के लिए काबिल है बीजेपी। ये समझाई समझा दिया, किसी तरह से वो समझाने में समर्थ हो गए पार्टी के जो चोटी के नेता हैं मोदी जी और अमित शाह जी उनको। और उसके बाद राज्य नेतृत्व के मंशा को उनको उसको सम्मान करते हुए पार्टी लीडरशिप राजी हो गई। तो मुख्य रूप से असेंबली सीट को लेकर के, और एक चीज और भी थी जिसके लिए गठबंधन नहीं हो पाया, और वो थी कि बीजेडी सत्ता में हिस्सेदारी देने के लिए तैयार नहीं थी बीजेपी को, गठबंधन के लिए तैयार थी, लेकिन वो कह रही थी कि अब सरकार हम ही बनाएंगे, उसमें बीजेपी की हिस्सेदारी नहीं होगी, जो जाहिर है बीजेपी नेताओं को मंजूर नहीं था, क्योंकि जब सत्ता में ही हिस्सेदारी नहीं होगी तो गठबंधन करने से इनको कोई फायदा होने वाला था नहीं, तो BJP ये बात भी इनको मंजूर नहीं था। इसके अलावा बहुत कम सीटें उनको लगा कि BJP के नेताओं को लगा कि हमको बहुत ही कम सीटें दी जा रही हैं, जितनी सीटें हमको ऑफर की जा रही हैं उससे ज्यादा है हम अपने दम पे लड़के ले सकते हैं, जीत सकते हैं। यही कारण था जिसके जिसकी वजह से गठबंधन नहीं हो पाया। लेकिन गठबंधन नहीं हो पाया, इससे चुनाव के माहौल में एक तरह से कहिए कि उसमें थोड़ी जान आ गई, एकदम सुस्त पड़ गई थी। लोग भी एकदम अवाक थे कि कैसे ये संभव है, जहां रूलिंग पार्टी और मेन ऑपोजिशन पार्टी अगर अलायंस में आ जाएं और कांग्रेस की यहाँ स्थिति जो है उसके बाद तो कोई ऑपोजिशन बचेगा नहीं। तो लोग भी खुश हैं और दोनों पार्टियों के कार्यकर्ता बहुत खुश हैं कि फाइट हो रहा है और दोनों तरफ से पूरी पूरा जोर लगा रहे हैं कि इस बार बेहतर प्रदर्शन करें। लेकिन मैं ये कह सकता हूं कि BJD के लिए स्थिति उतनी आसान नहीं है इस बार जैसी पिछली बार थी। उन्होंने 112 सीटें जीती थी, इस बार उनको कड़ा मुकाबला सामने का सामना करने करने करना पड़ रहा है। और इस यही कारण है कि दूसरी पार्टियों से बहुत सारे नेताओं को इंपोर्ट करके उनको टिकट देना पड़ रहा है, क्योंकि उनको अपने नेताओं पर शायद विश्वास नहीं है कि वो अपने दमखम पर जीत सकते हैं।
ये पूरी बातचीत आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। संवाद का सिलसिला चलता रहेगा और सिलसिला शुरू हो रहा है अब लल्लनटॉप की चुनावी यात्रा का। अरुणाचल प्रदेश से लेके तमिलनाडु और केरल तक, गुजरात से लेके जम्मू कश्मीर तक, पूरे भारत का दौरा करने वाला है आपका लल्लनटॉप। कमेंट बॉक्स में बताइए कौन सी सीटें हैं, कौन से फैक्टर्स हैं जो प्रभावी होने वाले हैं और जहां हमें जरूर आना चाहिए। neta nagri के एपिसोड के बारे में भी अपनी टिप्पणियों से हमें आप अवगत कराते रहिए।